दोस्तों, आज हम गेहूं की फसल में उगने वाला घास, जिसको पतली पत्ती वाला या फिर गुल्ली डंडा या फिर जंगली जई भी कहा जाता है, और जंगली जई का अगर आप इलाज करना चाहते हो, आपको क्या करना होगा और इसकी पहचान कैसे होगी और क्या क्या ये नुकसान है, तो सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गेहूँ की पहचान, गेहूँ की फसल इस khrptwaar के कारण ग्रोथ नहीं कर पाती है, बढ़ नहीं पाती है, पीली होने लग जाती है, इससे फसल की पैदावार पर प्रभाव पड़ता है। दूसरा, बचाव, लगातार हर साल गेहूं को एक ही मतलब जगह पर ना बोएं, फसल चक्र अपनाएं और अलग-अलग जगह पर बोएं। और इसका अगर उग गई है तो आपको क्या करना चाहिए, गेहूं को फसल इस khrptwaar से बचाव के लिए एक एकड़ खेत में 160 ग्राम क्लोडीनाफोक, हाँ जी, क्लोडीनाफोक प्रोपरगिल पंद्रह percent W U P W P को डेढ़ सौ से सौ लीटर या डेढ़ सौ लीटर पानी में घोलकर 40 से 55 दिन की फसल में सक्रिय पत्ती वाले khrptwaar के लिए स्प्रे करें। और इसके लिए आपको कोई नमी की आवश्यकता नहीं है, आप चाहे जब कर सकते हैं और ये आपका जड़ से ख़त्म हो जाएगा। पर ज़रूर ध्यान रखें, 40 से 55 दिन की फसल में ही करें, ज़्यादा बड़ी में ना करें तो नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।